शेहर के लंगर सिंग कॉलेज में मंगलवार को सत्र दोहजार सत्र बीस के चात्र चात्राओं का विदाई समाहरो धूंधाम से मनाया गया इस दौरान पद्रकारिता के चातर चातराओं ने अपने सीनियर 2017-20 के अंतिम वर्ष के चातर चातराओं को नमाकों से विदाई दी कारीकरम की शुरुआ अजस्वती वंदना सी की गए मंचसन्चालन चातरा भावना मिश्रा ने किया इस दोरा अनस्क्रितिक कार викरम भी हुए जिसमें कई चाटर चातराओं ने नृत भी किया इतर विदाई समारों के मौके पर सीनिर चातर चातराओं ने अपने तीन साल के अनुभव को जूनिर चातर चातराओं के वीज साजा किया और उन्हें आगे बढ़ने की प्रेड ना दी एलेक्स कॉलेच के प्राचारे डॉक्षर ओपी राय ने चातर चातराओं के उजवल भविश को लेकर उन्हें शुप कामनाय दी BMC विभाग के विभागा द्यच राजेश्वर कुमार ने बताया कि BMC विभाग की ये परंपरा रही है कि अंतिवर्ष के चातर चातराओं को रिजल्ट आने के बाद उन्हें विदाई दी जाती है इसी के तहत समाहरो कायो जन किया गया है इस मौके पर BMC विभाग के विभागा द्यच राजेश्वर कुमार, सिक्षक, लड़ित किशोर, सिक्षक विरीन कुमार समें तैस सिक्षक और चातर चातराओं मौजूद रहे इसके बाद इनमें जो असी मौक उसने उजिक और चमता के बदोलती लंगर सिंक कॉलेज ऑमान समाहर भाएंगे सिक्षा के झेत ने स्वास्त के चित्र में उसको उज्या गर करके उसको आगे बढर यहां पर सिर्पी जी की पढ़ाई नहीं होती है यहां पर पीजी के पढ़ाई के लिए विश्मिध्याले को लगातार जगाया जा रहा, भेजा जा रहा लिगकर, देखिए कब विश्मिध्याले सीनर सिंडिकेट से कड़के सरकार तक से करवा के हम लोगों को पढ़ाने के लिए बच्चे लोगों की बवस्ता परदान करती ह हम लोग चाहेंगे जिस कुल्पति मान्य अहर्मान पॉंडे जी के समय इस कॉलेज में पीजी तक्की पढ़ाई हो। जो पतती रही है प्रम्रागत रुप से कि जो फर्स्ट यर सेकेंड यर के छात्र मील करके अपने अंतिम वर्ष के छात्रों को फैरवेल देते हैं और जो नए बच्चे जिनका नमंकन होता है उनके लिए फिर्शा से विलकम की पार्टी हो तो उसी कड़ी में आज 2017 से 20 बैच के त्याक्सियों को फैरवेल का यह त्याक्सम रखा किया है